Hello and welcome to Learning Chemistry with skverma. Dear friends, किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए हमें क्वेश्चन पेपर ओरिएंटेड स्टडी यानी कि क्वेश्चन पेपर के लेवल के हिसाब से तैयारी करनी होती है। इसके लिए बहुत सारे टॉपिक्स को हमें स्मार्टली प्रिपेयर करना होता है। तो आज के इस वीडियो में मैं एक टॉपिक लाया हूं जिसे हम स्मार्टली एग्जाम के हिसाब से ही प्रिपेयर करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं ये टॉपिक क्या है। फटाफट से शेयर का बटन कहाँ है, ये रहा, यस। और ये आपके सामने है RPSC 1st Grade Chemistry का जो आपका सिलेबस है उसमें ग्रेजुएशन पार्ट की जो फर्स्ट यूनिट है केमिकल बॉन्डिंग, उसके लास्ट में ये टॉपिक दिया हुआ है Schrodinger wave equation for one electron system. तो आ, ये टॉपिक हम लोग बहुत ही स्मार्टली और केवल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कवर करने वाले हैं। यहाँ पर आपके लिए एक आ, आ, क्या बोलते हैं हिदायत है, यदि आप ये सोच रहे हैं कि मैं आपको क्वांटम मैकेनिक्स या फिर Quantum Chemistry इस वीडियो में सिखाने वाला हूं तो ये वीडियो मत देखिए। लेकिन यदि आप ये सोचते हैं कि RPSC 1st Grade Chemistry exam में जो भी क्वेश्चन क्वांटम मैकेनिक्स या schrodinger wave equation से आएगा वो आपका सही होना चाहिए, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल है। और इस वीडियो को देखने के बाद में फर्स्ट ग्रेड एग्जाम में schrodinger wave equation टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आएगा उसके चांसेस 99% आपका सही होने के होंगे। तो जैसा कि आप लोग जानते ही हैं, हम लोग बुक्स इन पूरी इनऑर्गेनिक के लिए जेडीली और हाउस क्राफ्ट की जो बुक है वो हम लोग कवर कर रहे हैं। यहाँ भी हमने इन्हीं दोनों को रेफर किया है। इसके साथ ही आप लोगों के लिए एक और सजेशन है यहाँ पर, और वो ये है कि हम्म, ये वीडियो आपको आ, तभी समझ में आएगा जब इस वीडियो को देखने के बाद अगला वीडियो यानी कि जो क्वांटम मैकेनिक्स के RPSC pyq का है आप उसको पूरा देखेंगे, तब जाकर के ये दोनों वीडियो आपको समझ में आने वाले हैं। ठीक है, यानी कि ये जो भी मैं बताने वाला हूं वो क्वेश्चन पेपर में जितने क्वेश्चंस आए हैं उसके हिसाब से मैंने कंटेंट डिजाइन किया है। और इस वीडियो को देखने के बाद आप पीवाईक्यू वाला RPSC के सिर्फ पीवाईक्यू मैंने लिए हैं उसमें वो आप देखेंगे तो एकदम क्लियर हो जाएगा आपको, ये वीडियो का एक एक लाइन एक एक पॉइंट आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए उम्मीद करता हूं कि आप जो अगला वीडियो है पीवाईक्यू वीडियो वो देखना नहीं भूलेंगे। और ये हम इसको एकदम कर लेते हैं छोटा और चलते हैं सीधा ही हमारे टॉपिक पर। यस, देखते हैं। यस, तो क्वांटम मैकेनिक्स सबसे पहले हम ये देख लेते हैं। श्रोडिंगर, देखिए schrodinger wave equation हम सीखने वाले हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ट्रिक वाइज, लेकिन उसको सीखने के पहले हम थोड़ा सा बैकग्राउंड डिस्कशन करेंगे और उसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि क्वांटम मैकेनिक्स आखिर होती क्या है। तो क्वांटम मैकेनिक्स बेसिकली जो आपके माइक्रोस्कोपिक मैटर पार्टिकल्स होते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स, एटम्स या फिर मॉलिक्यूल्स, ये माइक्रोस्कोपिक मैटर पार्टिकल हैं, इनके मोशन को एक्सप्लेन करती है, यानी कि इनके बिहेवियर को एक्सप्लेन करती है। हम लोग एक्सक्लूसिवली इलेक्ट्रॉन की ही बात करने वाले हैं, तो आ, हम यह सीधा सीधा यहाँ ये कह सकते हैं कि जो माइक्रोस्कोपिक, ये इलेक्ट्रॉन भी माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल है, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन के मोशन को एक्सप्लेन करती है और इलेक्ट्रॉन के एटम में इलेक्ट्रॉन के बिहेवियर को एक्सप्लेन करती है कौन? आपकी क्वांटम मैकेनिक्स। और इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि क्वांटम मैकेनिक्स में ये जो माइक्रोस्कोपिक मैटर पार्टिकल्स हैं, इनके डुअल बिहेवियर को ध्यान में रख कर के सारी बातें की गई है, यानी कि जो जितनी भी एक्सप्लेनेशन है, जितनी भी कंक्लूजन है, क्वांटम मैकेनिक्स जो मेन थीम है वो वो आपकी जो ये जो मैटर पार्टिकल होते हैं, इलेक्ट्रॉन ले लेते हैं, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की बात हम करने वाले हैं, इलेक्ट्रॉन की द्वैत प्रकृति पर निर्भर उसको पूरी तरह से ध्यान में रखा गया है। द्वैत प्रकृति यानी कि ये वेव और पार्टिकल दोनों की तरह बिहेव करता है इलेक्ट्रॉन, इसको ध्यान में रख करके क्वांटम मैकेनिक्स के, के, के जितने भी कंक्लूजन्स हैं वो एस्टेब्लिश किए गए हैं, ठीक है। तो दो इंपॉर्टेंट बातें हमने कवर कर ली कि क्वांटम मैकेनिक्स में हम लोग माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स के मोशन को ये एक्सप्लेन करती है, वो भी उनके डुअल बिहेवियर यानी कि द्वैत प्रकृति को ध्यान में रखते हुए। ओके, अब हम देख लेते हैं डी ब्रोगली प्रिंसिपल। आपने एटॉमिक स्ट्रक्चर में इसको पढ़ लिया होगा, ये बहुत सिंपल है। ये कहता है कि जिस तरह से आपकी जो रेडिएशन है ना, रेडिएशन जानते तो हो ना, सनलाइट, यस, ये रेडिएशंस डुअल बिहेवियर शो करती है, इनका वेव नेचर भी होता है और पार्टिकल नेचर भी होता है। तो जिस तरह से रेडिएशन का डुअल बिहेवियर होता है, उसी तरह से मैटर पार्टिकल्स का भी डुअल बिहेवियर होता है। ये किसने कहा? डी ब्रोगली ने कहा। मैटर पार्टिकल यानी कि यहाँ हम बात करने वाले हैं इलेक्ट्रॉन की, तो इलेक्ट्रॉन का भी एक तो पार्टिकल नेचर भी होता है, यानी कि आपका इसकी कणीय प्रकृति होती है, एक इसकी वेव नेचर होती है, इसकी तरंग प्रकृति, दोनों तरह की इसकी जो ये प्रॉपर्टीज शो करता है कौन? आपका इलेक्ट्रॉन। ये किसने कहा? डी ब्रोगली ने। और डी ब्रोगली ने ये भी बताया कि भाई एक इलेक्ट्रॉन जब मूव करता है तो उसके साथ एक, यदि उसकी वेव लाइक प्रॉपर्टी है तो वेवलेंथ भी होनी चाहिए उसके साथ एक, है ना। तो इलेक्ट्रॉन की जो इलेक्ट्रॉन वेव है, इलेक्ट्रॉन जब मूव करता है तो इलेक्ट्रॉन वेव की वेवलेंथ का उन्होंने फॉर्मूला भी दिया। यहाँ पर एच आपका प्लंक कांस्टेंट है, एम मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है, वी उसकी वेलोसिटी है, किसकी? आपके इलेक्ट्रॉन की, ठीक है। तो ये डी ब्रोगली का प्रिंसिपल था। हमें पता चल गया कि इलेक्ट्रॉन की डुअल नेचर होती है, वो वेव और पार्टिकल दोनों तरह के जो प्रॉपर्टीज है वो शो करता है, यस। उसके बाद बात करेंगे हम हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल की। हाइजेनबर्ग का जो अनिश्चितता का सिद्धांत था, इसने डी ब्रोगली का जो थ्योरी है, डी ब्रोगली का जो प्रिंसिपल था, उसको पढ़ करके यानी कि उसके आधार पे अपना निष्कर्ष दिया। किसने? किसने? हाइजेनबर्ग ने। हाइजेनबर्ग ने जो आपका इलेक्ट्रॉन है उसके डुअल बिहेवियर को ध्यान में रखते हुए ये जो अपना प्रिंसिपल है वो दिया। इसका प्रिंसिपल क्या है? इसका प्रिंसिपल ये कहता है कि एक इलेक्ट्रॉन के लिए It is impossible to determine simultaneously the exact position and exact momentum of an electron. यानी कि एक इलेक्ट्रॉन की वेव लाइक नेचर होती है, वेव लाइक नेचर होती है, तो जो भी वेव होती है, तरंग होती है, उसके लिए हम एक साथ उसकी पोजीशन और उसका मोमेंटम ये ज्ञात नहीं कर सकते, यह इम्पॉसिबल है, यह असंभव है। ठीक है, अब इसका निष्कर्ष देखो क्या निकला। इसका निष्कर्ष निकला कि जो बोर का मॉडल था वो तहस नहस हो गया। बोर का मॉडल पूरी तरह से इन्होंने नकार दिया उसको कि ये जो बोर ने जो बात बताई है वो गलत है। कौन सी बात बताई है? बोर ने कहा है कि न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन, ये जो सर्कुलर पाथ है जिनको उसने ऑर्बिट कहा है, इनमें इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग कर रहा है, इनमें चारों तरफ, न्यूक्लियस के चारों तरफ इन ऑर्बिट्स में चक्कर लगा रहा है। तो अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल आने के बाद में हाइजेनबर्ग ने कहा कि भाई इलेक्ट्रॉन तो वेव की तरह बिहेव करता है, तो जब जो भी पार्टिकल वेव की तरह बिहेव करता है उसके लिए हम ये जो डेफिनेट पाथ है, है ना, जो बोर ने ऑर्बिट बताया है, ये हम ड्रॉ कर ही नहीं सकते। वेव के लिए कोई निश्चित पाथ ड्रॉ नहीं किया जा सकता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन के लिए भी ऑर्बिट जैसी कोई चीज नहीं होती है। ठीक है, तो बोर का मॉडल यहाँ पर कोलैप्स हो गया, है ना, उन्होंने मना कर दिया कि ऐसा नहीं होता है। बोर का ये जो पॉइंट था ऑर्बिट वाला, इसको इन्होंने नकार दिया पूरी तरह से। ठीक है, ये देखिए, it rules out existence of definite path orbits of electron in in the atom. ठीक है, अब अब यहां से शुरू होती है स्टोरी कि भाई ऑर्बिट नहीं तो क्या, ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन नहीं है, यानी कि ऑर्बिट कुछ होता ही नहीं है, तो फिर इलेक्ट्रॉन है कहाँ, इलेक्ट्रॉन की लोकेशन कैसे बताएं एटम में। तो यहां से एक टर्म आया, वो आया probability of finding of electron, यानी कि हम इलेक्ट्रॉन की एग्जैक्ट पोजीशन तो नहीं बता सकते, लेकिन हम किसी एक पॉइंट पर, एटम में किसी एक पॉइंट पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी है उसको हम लोग बता सकते हैं। ठीक है, तो यहां से नया कॉन्सेप्ट आया probability of finding of electron, यानी कि एटम में इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की एक पर्टिकुलर पॉइंट पर प्रायिकता क्या है। ये जो प्रायिकता है, प्रोबेबिलिटी है, ये किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, साई स्क्वायर के। ये लो भाई, यहाँ पर जो मेन हीरो है उसकी एंट्री हो गई है। जो आपकी probability of finding of electron है, है ना, इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रायिकता, वो साई स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। ठीक है, तो ये साई साई स्क्वायर क्या है, साई स्क्वायर को हम लोग बोलते हैं प्रोबेबिलिटी डेंसिटी। ठीक है, और ये हमेशा पॉजिटिव वैल्यू होती है, जाहिर सी बात है स्क्वायर है, स्क्वायर तो किसी का भी हमेशा पॉजिटिव ही होगा। ठीक है, ये भी कोई बात हुई बताने की। ओके, तो आ, अब साई स्क्वायर की बात आ गई, यानी कि साई स्क्वायर हम समझ गए कि प्रोबेबिलिटी डेंसिटी है, प्रोबेबिलिटी बताता है। ठीक है, ओके, अब साई स्क्वायर कहां से आया? साई से आया। तो साई को क्या बोलते हैं वो भी देख लेते हैं। साई बेसिकली है क्या? Psi amplitude of electron wave है, इलेक्ट्रॉन वेव का एम्पलीट्यूड। अब आप कहेंगे सर ये क्या होता है बोल करके एम्पलीट्यूड, तो मैं बता देता हूं आपको, ये एक इलेक्ट्रॉन वेव है। जरा देखिए, मैंने एक वेव ड्रॉ की है, इसमें ये जो हाइट है, ये जो हाइट है, है ना, ये आपका साई है, यानी कि ये वेव, इलेक्ट्रॉन वेव का क्या है, एम्पलीट्यूड बोलते हैं इसको, ठीक है। ये जो हाइट है इसको एम्पलीट्यूड बोलते हैं। तो ये एम्पलीट्यूड है, साई है। और साई को इंपॉर्टेंट टर्म सुन लीजिए, वेव फंक्शन भी बोलते हैं। अब हम इसको वेव फंक्शन ही बोलेंगे पूरे वीडियो में। ये एक मैथमेटिकल फंक्शन है, है ना, इसको वेव फंक्शन हम लोग बोलते हैं। नाम इसका सुन लीजिए साई। ओके यस। अब साई बेसिकली करती क्या है, ये एटॉमिक ऑर्बिटल को रिप्रेजेंट करती है। कौन? आपका साई, ठीक है। और साई, अब सवाल आया कि साई आई कहां से भाई, ये कहां से आ रहा है साई, ठीक है। तो साई जो दिया है वो दिया है आपके श्रोडिंजर इक्वेशन ने। ये लो भाई, श्रोडिंजर इक्वेशन के सॉल्यूशन से हमें वैल्यू मिलती है साई की, उससे वैल्यू मिलती है हमें साई स्क्वायर की, और साई स्क्वायर हमें बताता है कि एक एटम में इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा कहां पर है, ठीक है। ओके, तो आ, इस तरह से अब आपको समझ में आया श्रोडिंजर इक्वेशन से पहले हमने क्यों इतनी सारी बातें डिस्कस की, क्योंकि हमें साई तक पहुंचना था, है ना। ये लाइन जरा समझ लो, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। The wave function psi is a solution of Schrodinger equation. ये लो भाई, साई जो है वेव फंक्शन वो श्रोडिंगर इक्वेशन का ही एक सॉल्यूशन होता है and describes the behaviour of electron in the region of space called the atomic orbital. यानी कि एटॉमिक ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन का बिहेवियर, उसका मोशन ये डिस्क्राइब करता है, बताता है कौन? आपका साई, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन के बिहेवियर को बताने के लिए, यानी कि इलेक्ट्रॉन के बारे में जो ज्यादातर इंफॉर्मेशन है वो साई में होती है, है ना। और साई कहां से आता है? Schrodinger wave equation को सॉल्यूशन करने से आता है, उसका एक सॉल्यूशन होता है ये, ठीक है। ओके, सॉल्यूशन वो वाला नहीं, मैथ मैथ्स वाला सॉल्यूशन, ठीक है। ओके यस, तो आपको पता चल गया सारी कहानी किसकी है, साई स्क्वायर की है। ओके यस, और अब देख लेते हैं भाई Schrodinger wave equation की जरूरत हमें पता चल गई है, साई हमें निकालना है सॉल्यूशन करके। तो Schrodinger wave equation तक हम लोग आ गए हैं। Schrodinger wave equation की जो मेन तीन फॉर्म हैं जो बुक्स में दी हुई होती है, काफी ज्यादा फेमस है ये तीनों श्रोडिंगर इक्वेशन, ठीक है। अलग अलग स्टाइल से लिखी हुई हैं। आपकी नंबर वन, आपका नंबर टू, आपका नंबर थ्री, ठीक है। ये तीनों Schrodinger wave equation है और ये तीनों के तीनों ही थ्री डायमेंशन में, यानी कि थ्री डायमेंशन में जो इलेक्ट्रॉन का मोशन है उसको एक्सप्लेन करती है। इलेक्ट्रॉन के थ्री डायमेंशनल स्पेस में जो उसका इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है, ठीक है, उसके बिहेवियर को एक्सप्लेन करती है, ठीक है, थ्री डायमेंशनल। यस।
अब सबसे पहली इक्वेशन देख लेते हैं। सबसे पहली इक्वेशन को कैसे बोलेंगे, del square psi by del x square del plus del square psi by del y square plus del square psi by del z square plus eight pi square m upon h square E minus V psi is equal to zero. ये आपकी पहली इक्वेशन है, ठीक है। ये सबसे ज्यादा फेमस है, क्वेश्चन सबसे ज्यादा इसी इक्वेशन पे आते हैं। इसमें देख लेते हैं आखिर कौन कौन सी वेरिएबल्स हैं। एम यहाँ पर मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ई यहाँ पर टोटल इलेक्ट्रॉन ऑफ एनर्जी है, sorry total energy of electron है, यस। वी यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन है, सुन लीजिए वी पोटेंशियल एनर्जी है। एच आपका जानते हो प्लैंक्स कांस्टेंट है, साई आ गया भाई, साई वेव फंक्शन है या फिर एम्पलीट्यूड ऑफ इलेक्ट्रॉन वेव है, ठीक है। ये हो गई बात, ओके। अब सेकंड इक्वेशन और थर्ड इक्वेशन की बात कर लेते हैं। सेकंड और थर्ड जो इक्वेशन है, श्रोडिंगर इक्वेशन है, है ना, ये दो मैथमेटिकल ऑपरेटर के रेस्पेक्ट में लिखी हुई है, ठीक है। ये दोनों ऑपरेटर साई पे, साई को ऑपरेट कर रहे हैं, साई पे अप्लाई हो रहे हैं, ठीक है। कौन कौन से ऑपरेटर हैं देख लेते हैं। यहाँ पर ये डेल स्क्वायर है एक, ठीक है, ये डेल स्क्वायर आपका होता है लाप्लासियन ऑपरेटर। कौन सा ऑपरेटर? लाप्लासियन ऑपरेटर, जिसकी वैल्यू ये रही, सुन लो जरा, देख लो जरा, समझ लो जरा, ठीक है। यानी कि आ, आ, इसकी वैल्यू कहाँ से आएगी, ये जो आपका टर्म है, कौन सी टर्म है मैं बता देता हूं आपको, चलो बाद में बात करेंगे, इसकी वैल्यू आएगी वहीं बात कर लेंगे, यस। इसके अलावा एक और इक्वेशन है, थर्ड इक्वेशन है, वो हैमिल्टोनियन ऑपरेटर के रेस्पेक्ट में लिखी हुई है। हैमिल्टोनियन ऑपरेटर आपका एच ओवरहेड है, ये वाला जो मैंने गोला किया है एच ओवरहेड, ये आपका हैमिल्टोनियन ऑपरेटर है। तो इक्वेशन सेकेंड लाप्लासियन ऑपरेटर को यूज लेते हुए लिखी हुई है और इक्वेशन थर्ड हैमिल्टोनियन ऑपरेटर को यूज लेते हुए लिखी हुई है। अब आपके मन में एक सवाल जरूर आया होगा कि आखिर ऑपरेटर होते क्या हैं, मैथमेटिकल ऑपरेटर क्या होते हैं, तो मैं आपको सिंपल सा बता देता हूं, आपको समझ में आ जाएगा मैथमेटिकल ऑपरेटर क्या होते हैं। आपने लिखा ये, आपने लिखा ये, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो ये जो आपने लगाया है स्क्वायर रूट, ये एक मैथमेटिकल ऑपरेटर है। ये किस पे काम कर रहा है, फोर पे काम कर रहा है, है ना। और इसका आंसर कितना आएगा, टू आएगा। तो यहाँ पर ये जो है ये मैथमेटिकल ऑपरेटर है। इसी तरह से आप इंटी, इंटीग्रेशन करते हैं, ये इंटीग्रेशन भी आपका मैथमेटिकल ऑपरेटर है। इसी तरह से आप इसको पावर लगाते हैं कोई भी, ये भी मैथमेटिकल ऑपरेटर है। ये पावर या भी एक्स पे मैथमेटिकल ऑपरेटर है, इस पे ऑपरेट करती है। जैसे आपने लिखा फोर की पावर टू, तो ये पावर है, ये मैथमेटिकल ऑपरेटर है, ये इसको ऑपरेट करेगी और इसका आंसर आएगा four into four is equal to sixteen, ठीक है। यानी कि कुल मिला के बात ये हुआ कि जो मैथमेटिकल क्वांटिटी है या मैथमेटिकल फंक्शन है, ठीक है, उसको ऑपरेट करता है कौन, आपका मैथमेटिकल ऑपरेटर। आपने देखा एक आपका ऑपरेटर था डेल स्क्वायर, ठीक है, एक आपका ऑपरेटर था एच ओवरहेड यानी कि हैमिल्टोनियन ऑपरेटर। ये दोनों साई को ऑपरेट कर रहे हैं। जैसे ये स्क्वायर रूट यहाँ पर किसको ऑपरेट कर रहा है, फोर को, है ना, वैसे ही ये दोनों जो ऑपरेटर हैं, मैथमेटिकल ऑपरेटर हैं, लाप्लासियन ऑपरेटर, हैमिल्टोनियन ऑपरेटर, ये साई को, साई पर ऑपरेट कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि जो आपका ये जो हैमिल्टोनियन ऑपरेटर है ये साई से मल्टीप्लाई हो रहा है, ये मल्टीप्लाई नहीं हो रहा, ये इस पे इसको ऑपरेट कर रहा है, इस पे काम कर रहा है ये, ठीक है। तो ये मैथमेटिकल ऑपरेटर होते हैं जो आपको कोई भी आपका मैथमेटिकल फंक्शन या फिर आपका मैथमेटिकल वैल्यू होती है उसको ऑपरेट करते हैं। आपको समझ में आ गया लाप्लासियन ऑपरेटर, हैमिल्टोनियन ऑपरेटर। चलते हैं आगे, तीनों इक्वेशन आपको समझ में आ गई। एक इक्वेशन और ले लेते हैं, गलती से कभी-कभी आ जाती है। इलेक्ट्रॉन का थ्री डायमेंशनल मूवमेंट का तो इक्वेशन हमने देख ही लिया, जिसमें हम डबल डिफरेंशिएशन कर रहे हैं स्पेस कोऑर्डिनेट एक्स, वाई और जेड के रेस्पेक्ट में, जो नंबर वन वाला इक्वेशन है वो, ठीक है। उस नंबर वन वाले इक्वेशन में से आप एक काम करो, दो जो स्पेस कोऑर्डिनेट्स है, दो डायमेंशन है वो हटा दो, ये वाई वाला और जेड वाला, देख लो मैं गोला कर रहा हूँ, ठीक है। इसको आप डिलीट कर दो, इसको डिलीट कर दो, तो ये थ्री डायमेंशनल की इक्वेशन है, ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, ये वन डायमेंशन में कन्वर्ट हो जाएगी। ये देखो, तो ये जो इक्वेशन है ये schrodinger wave equation है, व्हेन पार्टिकल यानी कि electron moves in one dimension. बात समझ में आई? हमने यहाँ पर केवल x space coordinate x dimension दिया हुआ है, तो ये Schrodinger wave equation in one dimension, देख लेना जरा, समझ लेना, समझने की कोई बात नहीं है, सारी ट्रिकी स्टडी है, ठीक है। अब डेरिवेशन ऑफ श्रोडिंगर इक्वेशन हम लोग करने वाले हैं। श्रोडिंगर जो वेव इक्वेशन है उसका डेरिवेशन मैं आपको सिखाने नहीं वाला हूं, मैं सिर्फ ट्रिक्स बताने वाला हूं कि कौन-कौन से इक्वेशन आपको याद रखने हैं और किस तरह से क्वेश्चंस को सोल्व करना है, ठीक है। आप लोग समझने की कोशिश करना, थोड़ा सा आपको रटना पड़ेगा, थोड़ा सा समझना पड़ेगा, ठीक है। जैसे मैं बता रहा हूं वैसे चलते रहिए। यस, तो डेरिवेशन में सबसे पहले हम देखते हैं इक्वेशन नंबर वन आपके सामने लिखा हुआ है। ये इक्वेशन जो आपका मैथमेटिकल फंक्शन है साई, है ना, उसके लिए वन डायमेंशन का इक्वेशन है, यानी कि ये जो इक्वेशन है वो वेव, वेव फंक्शन है साई, उसके लिए वन डायमेंशन में एक्सप्रेस किया गया है, ठीक है। तो ये आ, यस वेव फंक्शन है किसमें, वन डायमेंशन में, उसका इक्वेशन है और ये आपको एज इट इज याद करना पड़ेगा, इसका कोई रास्ता नहीं है, ठीक है। ये इक्वेशन आप याद कर लीजिए, आगे की सारी स्टोरी मैं आपको समझा दूंगा। ओके, यस, तो आपने ये इक्वेशन देखा, इक्वेशन नंबर वन, वन डायमेंशन। अब यदि साई को हम एक्सप्लेन करें थ्री डायमेंशन में, है ना, थ्री डायमेंशन में एक्सप्रेस करें, एक्स वाई जेड तीनों डायमेंशंस हम लोग ले लें, यहाँ पर हमने केवल एक्स लिया हुआ है, यदि हम लोग तीनों लें तो जाहिर सी बात है ये एक टर्म एक्स की है, अब यहाँ पर वाई की भी एक टर्म आ जाएगी और जेड की भी एक टर्म आ जाएगी, ये वाला जो पार्ट है वो एज इट इज है इक्वेशन वन के। तो जैसे ही हम थ्री डायमेंशन में साई को एक्सप्रेस करेंगे तो उसकी इक्वेशन आएगी नंबर टू, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आई, है ना। वन डायमेंशन को थ्री डायमेंशन में आप कन्वर्ट कर लोगे, कोई बात नहीं, हमने डिफरेंशिएशन वाली टर्म वाई की और जेड की और आपको लगानी है, बात खत्म, ठीक है। अब भाई डी ब्रोगली ने आप देख देख लिया आपने, डी ब्रोगली ने लैम्डा यानी कि जो इलेक्ट्रॉन के साथ जो वेव एसोसिएट होता है उसके वेवलेंथ का इक्वेशन दिया है, लैम्डा के स्क्वायर की वैल्यू ये होगी, ये इसमें कोई बताने की बात नहीं है, समझाने की बात नहीं है, लेकिन ये हमें जो लैम्डा स्क्वायर की वैल्यू है ये काम कहाँ आई वो जरा इंटरेस्टिंग है। कैसे, यस, आपने देखा ये यहाँ पर इक्वेशन टू में लैम्डा की वैल्यू है, इस लैम्डा स्क्वायर है, इस लैम्डा स्क्वायर की जगह हम ये वाली वैल्यू प्लेस कर देंगे, लैम्डा स्क्वायर की वैल्यू रख देंगे। ये जैसे ही आप रखेंगे वैसे ही आपको इक्वेशन ये वाली आपको मिलने वाली है। ये देखिए हमने लैम्डा की जगह उसकी वैल्यू यहाँ पर रख दी है, ठीक है। अब लैम्डा की वैल्यू हमने वहां पर रख दी, ओके। अब लैम्डा की वैल्यू रखने के बाद में अब आप इसको रीअरेंज करेंगे इस इक्वेशन को, तो आपको इक्वेशन थ्री मिलेगी। इक्वेशन थ्री कैसे मिलेगी वो देख लेते हैं। ये देखो आप इस इक्वेशन को समझ लो जरा, मान लेते हैं ये x है और ये क्या है आपका पूरी टर्म y है, है ना। तो ये क्या, ये माइनस का साइन है ना यहाँ पर, तो ये क्या हो गया x is equal to minus y, x is equal to minus y, ठीक है। अब x is equal to minus y को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, x plus y is equal to zero, x plus y is equal to zero, यानी कि हम इन दोनों को प्लस कर देंगे तो इक्वल टू जीरो आएगा, ठीक है। यहाँ पर हमने यही किया, ये आपका x है, ये पूरी टर्म ये x है, ये पूरी टर्म आपकी y है, इन दोनों को प्लस कर दिया, ठीक है। x plus y is equal to, ये देखो जीरो आ गया, ये आपका इक्वेशन थ्री है। तो हमने ऊपर वाली इक्वेशन को रीअरेंज किया, है ना, कुछ नहीं किया, रीअरेंज किया, इक्वेशन आ गई थ्री। ये इंपॉर्टेंट है, सुन लो। अब हम schrodinger wave equation की तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक है, है ना। कुछ कुछ नहीं कर रहे, हम रीअरेंज कर रहे हैं, हम नया टर्म कोई ला ही नहीं रहे, बहुत कम ला रहे हैं नया टर्म। एक तो हमने लैम्डा की वैल्यू रखी है, है ना, अभी लैम्डा की वैल्यू इंसर्ट की है, एक और वैल्यू हम इंसर्ट करेंगे, इसके अलावा हम कुछ, हमने कुछ किया ही नहीं, सिर्फ रीअरेंज कर रहे हैं। अब ये देखो भाई बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये जो आपकी इक्वेशन थ्री थी, कौन ऊपर वाली देख लेते हैं कहाँ पर है, ये रही इक्वेशन थ्री थी। इस इक्वेशन थ्री में एक टर्म आ गई आपके वी स्क्वायर, इस वी स्क्वायर की वैल्यू हम इक्वेशन थ्री में रखेंगे और हमें मिल जाएगा इक्वेशन फोर। अब वी स्क्वायर की वैल्यू क्या है, ये रही वी स्क्वायर की वैल्यू। आप कहेंगे सर ये कहाँ से आ गई वी स्क्वायर की वैल्यू, ये हमें समझ में नहीं आया बोल करके, तो कोई बात नहीं, हमारे पास इसका भी एक इलाज है। वी स्क्वायर की वैल्यू ये कहाँ से आई, ये रही आपके सामने, ये रही आपके सामने। आप जानते हैं इलेक्ट्रॉन की जो टोटल एनर्जी है वो उसकी काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का सम होता है। काइनेटिक एनर्जी को हाफ एम वी स्क्वायर लिखते हैं, पोटेंशियल एनर्जी को यहाँ पर कैपिटल वी लिखा हुआ है। तो ये हो गया, आ, इस इक्वेशन को रीअरेंज करेंगे तो हम इस तरह से लिख सकते हैं half M V square is equal to E minus V, जाहिर सी बात है ई इधर आ जाएगा, है ना, तो ई माइनस वी हो जाएगा। अब एम वी स्क्वायर करेंगे तो ये टू, ये हाफ इधर चला जाएगा तो ये टू इधर आ जाएगा, है ना, तो ये हो गया टू ई माइनस वी। इसको अब रीअरेंज करते चले जाओ आप, और फिर वी स्क्वायर करोगे तो एम इधर चला जाएगा, तो two by M E minus V, तो वी स्क्वायर की वैल्यू आ गई two by M E minus V. इसको आप जरा देखेंगे गौर से तो आपको समझ में आ जाएगी, इसमें ज्यादा कुछ सीरियस होने की बात नहीं है, ठीक है। यस, तो v की वैल्यू आपको मिल गई, नॉट वी स्क्वायर की वैल्यू आपको मिल गई। अब आप वी स्क्वायर की वैल्यू इक्वेशन थ्री में रखेंगे, इक्वेशन थ्री में जैसे ही आप रखेंगे आपको मिलेगी इक्वेशन फोर, इक्वेशन फोर, और इक्वेशन फोर ही वो सबसे ज्यादा फेमस फॉर्म है श्रोडिंगर इक्वेशन की। श्रोडिंगर इक्वेशन की सबसे ज्यादा फेमस फॉर्म है इक्वेशन फोर, सुन लो जो हमने सबसे पहले देखी है ना वो वाली इक्वेशन, ठीक है। तो आप जैसे इसकी वैल्यू रखेंगे, वैल्यू रख करके देखना, ठीक है, आपका ये जो एम स्क्वायर है वो एम में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर एम, एम है डिनोमिनेटर में आ रहा है, नीचे आ रहा है ना, तो एम स्क्वायर एम में कन्वर्ट हो जाएगा। ई माइनस वी यहाँ पर साथ में अटैच हो गया, ठीक है, और एच स्क्वायर को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये जो फोर है ये आपका कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये टू है, इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो वो आठ हो जाएगा। तो इस तरह से ये आपकी जो मेन फॉर्म है श्रोडिंगर इक्वेशन की वो आपको मिल गई इक्वेशन फोर। इसको जरा नोट कर लो, समझ लो, याद कर लो, रट लो, कुछ भी कर लो, लेकिन आ, ये आपको पता होनी चाहिए। ओके, यस, इसको पढ़ते कैसे हैं वो तो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको पढ़ के बताया ही था। आप ध्यान रखना, यहाँ पर ये e माइनस वी आता है और यहाँ पर ये जो प्लस का साइन आता है, कई बार साइन चेंज कर देते हैं, है ना, माइनस करके बोलते हैं कहीं सही है कि गलत है, ठीक है, कोई बात नहीं, साइन आप ध्यान रखेंगे, है ना। ओके, अब अब हम केवल रीअरेंज करेंगे और हम कुछ ही नहीं करेंगे, सिंपल मैथ्स को यूज लेंगे, नया कोई टर्म नहीं आएगा, जितने टर्म आने थे वो आ गए इसमें, ठीक है। अब कोई नई नई चीज कुछ नहीं आएगी। इक्वेशन फोर को रीअरेंज करके हम बनाएंगे इक्वेशन फाइव, और अब जितने भी इक्वेशन आने वाले हैं वो सारे schrodinger wave equation है, सारे के सारे schrodinger wave equation है, बस हम लोग रीअरेंज कर रहे हैं उसमें, ठीक है। अब जरा देख लेते हैं हमने क्या किया, जरा देख लो, ये वाला जो टर्म है पूरा, ठीक है, ये वाला जो टर्म है इसमें आप देखो साई सब में है, साई सब में है, इस साई को कॉमन ले लो, कॉमन ले लोगे तो आपको ये वाला मिल जाएगा इस तरह से। ये देखो साई आ गया बाहर और ये जो डबल डिफरेंशियल्स है ये आपको ब्रैकेट के अंदर आ गए, ठीक है, ये हो गया। तो अब ये देखो इस पार्ट में कोई चेंज नहीं है, ये एज इट इज है, कोई चेंज नहीं है, बस हमने साई जो इन तीन टर्म में साई कॉमन था हमने उसको बाहर ले लिया, ठीक है। अब साई को बाहर लेने से इक्वेशन फाइव मिल गया आपको, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, इक्वेशन फाइव में ये वाला जो पार्ट है ये ऑपरेटर है, मैथमेटिकल ऑपरेटर है, किसके ऊपर, साई के ऊपर, जिसको हमने सिंबलाइज किया है डेल स्क्वायर से, किससे, डेल स्क्वायर से, और ये डेल स्क्वायर आपका लाप्लासियन ऑपरेटर है, लाप्लासियन ऑपरेटर है ये, ठीक है, बात आपको समझ में आई, ये आपका लाप्लासियन ऑपरेटर है। ओके, तो ये लाप्लासियन ऑपरेटर की वैल्यू है ये डेल स्क्वायर लाप्लासियन ऑपरेटर। ये देखो ये वाला जो पार्ट है इसमें हमने कोई चेंज नहीं किया, ये एज इट इज चलता हुआ आ रहा है, कोई चेंज नहीं किया, वही eight pi square m by h square E minus V psi is equal to zero, same. Okay, ये लाप्लासियन ऑपरेटर है, लाप्लासियन ऑपरेटर की ये वैल्यू भी आ गई यहाँ पर, ये देखो ये हमने वैल्यू अलग से लिख दी है, कोई बात नहीं, वो अभी हमने समझ ली है। तो ये लाप्लासियन ऑपरेटर की वैल्यू है, आप जरा ध्यान रखना, बोलते इसको डेल स्क्वायर्ड है, डेल डेल क्या बोलते हैं इसको, del squared, yes del squared, ठीक है, लाप्लासियन ऑपरेटर को हो गया। तो लाप्लासियन ऑपरेटर की टर्म में, लाप्लासियन ऑपरेटर के रेस्पेक्ट में ये schrodinger wave equation है, इक्वेशन नंबर छह, जो हमारी स्टार्टिंग में हमने तीन इक्वेशन ली थी ना, इसमें ये हमारी सेकंड इक्वेशन थी। ओके, अब हम, आपने समझ लिया, हम तो रीअरेंज करने वाले हैं, अब हम कुछ नहीं करने वाले हैं, रीअरेंज करेंगे सिर्फ इक्वेशंस को, ठीक है। तो अब ये जो इक्वेशन नंबर आपकी सिक्स है, है ना, सिक्स से आठ आ गया क्या सीधा ही, चलो कोई बात नहीं, सात बीच में गायब हो गया, यस। तो सिक्स आ, को हम रीअरेंज करेंगे और हमें इक्वेशन मिल जाएगा आठ। कैसे? अब बहुत सिंपल है, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, इसको हम क्या करेंगे, ये E माइनस we के साथ से हटा करके इसको इसके साथ लाएंगे, डेल स्क्वायर साई के साथ लाएंगे, यानी कि इसको रीअरेंज करेंगे। जैसे ही इसको इधर करेंगे, इसका साइन ये जो प्लस है ये तो हो जाएगा एक तो माइनस, ठीक है, और ये इन्वर्ट हो जाएगी, यानी कि एच स्क्वायर ऊपर आ जाएगा और एट पाई स्क्वायर एम नीचे आ जाएगा। ये देखो ये इन्वर्ट हो गई और इसका साइन हो गया माइनस, ठीक है। तो हमने कुछ नहीं किया, इस टर्म को हम केवल इधर लाए हैं, ये टर्म एज इट इज है और ये इक्वल टू का साइन एज इट इज है और ये आपके हो गया ई माइनस वी साई इधर आ गया, ठीक है। तो कोई बात नहीं, ये सिंपल मैथ्स है। आप यदि इसको लाएंगे और यदि इसको आ, आ, इसको उधर लेके जाएंगे तो ये सिंपल मैथ्स है, ये आप आराम से अरेंज कर सकते हैं। वीडियो में थोड़ा सा डिटेल से नहीं समझा सकते क्योंकि कई बार इससे वीडियो अननेसेसरी लंबा हो जाता है। यस, आप उसको करके देख लेना, ये आ जाएगी आपकी इक्वेशन नंबर एट। अब इक्वेशन नंबर एट में देखो करना कुछ नहीं है, ये आपका साई है, है ना, ब्रैकेट के बाहर है, तो वी से भी मल्टीप्लाई करेंगे और ई से भी मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये वाला पार्ट तो हमने रखा है एज इट इज, ठीक है, और सिर्फ ई साई और वी साई हो गया। देखो साई को मल्टीप्लाई करेंगे ना दोनों से, दोनों से मल्टीप्लाई हो रहा है, ब्रैकेट के बाहर है, ठीक है, तो ये आ गया आपका equation number nine, equation number आठ से सेम सारे के सारे schrodinger wave equation है, हम रीअरेंज कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं भाई ऐसा? क्योंकि कभी क्वेश्चन में कौन सी फॉर्म आ जाती है, कभी कौन सी फॉर्म आ जाती है, ठीक है, ये हो गया। अब इसको हम फिर रीअरेंज करेंगे, है ना, ये जो वी साई है ये यहाँ पर माइनस का साइन है, यदि इसको हम इधर लाएंगे तो प्लस का साइन हो जाएगा। ये देखो ये वी साई इधर आ गया, ई साई इधर रह गया और ये वी साई इधर आ गया, और अब ये इक्वेशन आपकी इस तरह से हो गई। ये वाली जो टर्म थी इसको हमने कोई चेंज नहीं किया, कोई चेंज नहीं किया, एज इट इज चलती आ रही है, बस वी साई है वो इधर आ गया, इधर आते उसका साइन प्लस हो गया। अब ये इक्वेशन भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, कौन सी? ये schrodinger wave equation है टेन नंबर, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर ये धोखा देती है। इसमें आपका ये वाला जो पार्ट है ये वाला आपको बताता है इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी को, ये जो वी साई है ये उसकी पोटेंशियल एनर्जी को बताता है, और ई तो आप जानते ही हैं ये टोटल एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखना कौन सा पोटेंशियल एनर्जी वाला पार्ट है, कौन सा काइनेटिक एनर्जी वाला पार्ट है। यस, तो ये अच्छा चलो भाई बड़ा इंटरेस्टिंग स्टोरी है, देखो आपके सामने ही हो गया। आ, जरा देखना, इसमें इस टर्म में काइनेटिक एनर्जी में साई दिया हुआ है और पोटेंशियल एनर्जी में भी साई दिया हुआ है, दोनों के बीच में प्लस का निशान है, तो हम क्या करेंगे साई को कॉमन लेकर के बाहर ले लेंगे, साई को कॉमन ले लेंगे, साई को कॉमन लेते ही क्या हो जाएगा देखना जरा, ये इक्वेशन आ जाएगी। ये देखो ये ब्रैकेट में हो गया अब सारे के सारे, क्योंकि यहाँ भी साई था इसके साथ और इसके साथ भी साई था, कॉमन ले लिया, साई बाहर आ गया, ये भी एक schrodinger wave equation हो गई, ठीक है। अब यहाँ से एक नया ऑपरेटर आपको मिलने वाला है, देखना जरा, ये पूरा एक मैथमेटिकल ऑपरेटर है जो साई के ऊपर ऑपरेट कर रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं कौन, हैमिल्टोनियन ऑपरेटर, यानी कि H overhead, H overhead Hamiltonian operator. बात आपको समझ में आई? अब आपको हैमिल्टोनियन ऑपरेटर की वैल्यू भी समझ में आ गई होगी, कौन सी है, ये देखो ये पूरी जो ब्रैकेट में दी हुई है ये हैमिल्टोनियन ऑपरेटर की वैल्यू है, ठीक है।
ये बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है आपके लिए। अब ये जो एक आपने बोर का जो मॉडल देखा है, तो ये भी एक श्रोडिंगर, अच्छा बोर के मॉडल की बात बाद में करेंगे, पहले बता देता हूँ, ये भी एक schrodinger wave equation है हैमिल्टोनियन ऑपरेटर के रेस्पेक्ट में, ठीक है। अब बोर मॉडल में आपने देखा होगा जो एंगुलर मोमेंटम वहां पर दिया हुआ है उसको एच अपॉन टू पाई का एक आपको वैल्यू मिलेगा वहां पर, है ना, इसका ये, ये टर्म मिलेगा H upon two pi. H upon two pi को बेसिकली लिखते हैं एच क्रॉस, एच क्रॉस यानी कि एच तो होता है देखिए प्लैंक्स कांस्टेंट और एच क्रॉस होता है रिड्यूस्ड प्लैंक कांस्टेंट। तो एच क्रॉस की वैल्यू क्या होती है, एच क्रॉस की वैल्यू होती है एच अपॉन टू पाई। बात को जरा समझो, है ना, समझो बात को समझो। एच क्रॉस यानी कि रिड्यूस्ड प्लैंक कांस्टेंट की वैल्यू होती है H upon two pi, okay. अब एच क्रॉस का स्क्वायर करोगे तो H square four pi square, जाहिर सी बात है उन सबका स्क्वायर कर देंगे हम लोग, ठीक है। तो ये आ गया एच स्क्वायर की ये वैल्यू आ गई, ठीक है। इसका मतलब इसकी वैल्यू क्या है, H square divided by four pi square, इसकी वैल्यू है एच क्रॉस स्क्वायर, ठीक है। अब ये देखते हैं ये कहीं आ रहा है क्या, आ तो रहा है। ये देखो भाई इस इक्वेशन में एच स्क्वायर और एट पाई स्क्वायर है, यहाँ पर कितना है फोर पाई स्क्वायर है, है ना, तो टू आ जाएगा, है ना, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी जगह हम लोग क्या रखेंगे, हम रखेंगे एच क्रॉस की वैल्यू, यानी कि एच क्रॉस स्क्वायर हम लोग रखने वाले हैं, ठीक है। तो एच क्रॉस की टर्म में ये जो आपको schrodinger wave equation है वो अब आपकी ये हो गई, है ना। समझ में आया आपको? नहीं आया तो मैं बता देता हूँ। इक्वेशन नंबर इलेवन है, आपने लिखा होगा इसको, ये इक्वल इलेवन है कि कौन सी है, हाँ ये इलेवन है भाई, लिखना यहाँ पर मैं भूल गया हूँ। ये इलेवन इक्वेशन है। इलेवन इक्वेशन में हमने एच क्रॉस की जो वैल्यू है वो हमने पुट कर दी, उसकी वैल्यू क्या है, एच क्रॉस स्क्वायर की वैल्यू एच स्क्वायर और फोर पाई स्क्वायर, ये वैल्यू है, ठीक है। तो ये फोर पाई स्क्वायर है, यहाँ पर नीचे एट पाई स्क्वायर है, तो टू हो जाएगा, टू बच जाएगा, है ना। तो आ, उसकी जगह रखेंगे तो क्या आ जाएगा, एच क्रॉस का स्क्वायर, हाँ एच क्रॉस का स्क्वायर और नीचे टू एम बच जाएगा केवल, ठीक है। तो ये आ गया आपका नया schrodinger wave equation, किसकी टर्म में, एच क्रॉस की टर्म में, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर ट्वेल्व, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ओके। अब तो ये भी हैमिल्टोनियन ऑपरेटर है, ये भी हैमिल्टोनियन ऑपरेटर की वैल्यू हो गई, क्योंकि हमने हैमिल्टोनियन ऑपरेटर की वैल्यू में ही तो एच क्रॉस की वैल्यू रखी है, ठीक है। तो अब हैमिल्टोनियन ऑपरेटर की दो वैल्यू मिल गई आपको, एक तो एच के रेस्पेक्ट में, प्लैंक्स कांस्टेंट के रेस्पेक्ट में, एक रिड्यूस्ड प्लैंक कांस्टेंट के रेस्पेक्ट में। ये दो वैल्यू आपको हैमिल्टोनियन ऑपरेटर की मिल गई है, दोनों ही इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में कोई से भी पूछ लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि ये वाला जो पार्ट है हैमिल्टोनियन ऑपरेटर में, ये काइनेटिक एनर्जी को बताता है और वी आपका पोटेंशियल एनर्जी को बताता है, ये ध्यान रखना, ये भी कई बार गड़बड़ कर देता है, ओके।
अब ये जो आपकी इक्वेशन थी, कौन सी, इक्वेशन नंबर 12, ये इक्वेशन नंबर 12 है, जरा देखना, ये इक्वेशन नंबर 12 है, 12, इसमें डेल स्क्वायर आ रहा है, ये लाप्लासियन ऑपरेटर है, मुझे पता है आप भूले नहीं है लाप्लासियन ऑपरेटर, इसकी वैल्यू भी आपको पता है। तो इस पूरे इक्वेशन में हमने केवल लाप्लासियन ऑपरेटर की वैल्यू रखी है और आपका इक्वेशन आ गया 13। ये देखो डेल स्क्वायर की जगह हमने क्या रख दिया, डेल स्क्वायर लाप्लासियन ऑपरेटर की वैल्यू रख दी, तो आ गया इक्वेशन आपका 13। तो इस तरह से हम इक्वेशन 1 से इक्वेशन 13 में पहुंच गए हैं। और schrodinger wave equation के जितने भी फॉर्म हैं जो क्वेश्चंस में आते हैं, जितने भी पॉसिबल फॉर्म है, वो मैंने एक सीरीज में अरेंज करके एक डेरिवेशन की फॉर्म में आपके सामने रखा है। आपने नोट्स बना लिए होंगे ये उम्मीद करता हूं। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। पहली बात तो ये जो हमने इक्वेशन डिस्कस की है schrodinger wave equation, ये सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन है। जरा देख लेना कौन सी है, second order differential equation. Biology वाले यदि आपको तो भी कोई बात नहीं है, आप इसको रट लो, सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन है, ज्यादा आ, समझने की जरूरत नहीं है। ओके, इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट ये है कि सॉल्यूशन, ये जो श्रोडिंगर इक्वेशन हमने देखी है, इसका सॉल्यूशन यदि हम करते हैं तो इसका सॉल्यूशन हमें दो इंपॉर्टेंट वैल्यूज देता है। एक तो देता है टोटल एनर्जी की, इलेक्ट्रॉन की टोटल एनर्जी क्या होनी चाहिए, एक वेव फंक्शन की वैल्यू देता है। यानी कि श्रोडिंगर इक्वेशन को सोल्व करके हमें दो चीजें मिलती है, एक तो इलेक्ट्रॉन की टोटल एनर्जी, एक उसका वेव फंक्शन। ठीक है, अब भाई वैल्यू तो वैसे तो बहुत सारी मिलती है, वेव फंक्शन की वैल्यू तो वैसे बहुत सारी मिलती है, काउंटलेस वैल्यूज मिलती है, ठीक है, लेकिन उसमें से सारी की सारी इंपॉर्टेंट नहीं होती, कुछ ही वैल्यू होती है जिनको एक्सेप्टेबल, जो एक्सेप्टेबल होती है। मेरी बात को जरा समझो, मैं क्या कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि schrodinger wave equation को सोल्व करने से हमें साई की वैल्यू मिलती है और टोटल एनर्जी की वैल्यू मिलती है, ठीक है, ये और बहुत सारी वैल्यूज मिलती है, लेकिन साई की सारी वैल्यूज और इसकी एनर्जी की सारी वैल्यूज एक्सेप्टेबल नहीं होती। कुछ वैल्यूज जो रूल्स को या कंडीशंस को फॉलो करती है वो ही एक्सेप्टेबल होती है, वो ही अलाउड होती है, वो ही सिग्निफिकेंट होती है। सुन लो, है ना। तो साई की बात करें तो साई की सारी वैल्यूज सिग्निफिकेंट नहीं होती, इंपॉर्टेंट नहीं होती, उनका कोई मीनिंग नहीं होता, लेकिन कुछ वैल्यूज जो कंडीशंस को फॉलो करती है, विच फॉलो सम कंडीशंस, वो एक्सेप्टेबल होती है, उनको ही एक्सेप्ट किया गया है, वो ही अलाउड वैल्यू होती है या उन्हीं का कोई मतलब निकलता है, वो ही सिग्निफिकेंट वैल्यू होती है। तो जो अलाउड वैल्यू होती है, जो एक्सेप्टेबल वैल्यू होती है किसकी, वेव फंक्शन की, उसको हम बोलते हैं eigen function. Eigen function, eigen का मतलब होता है एक्सेप्टेबल, यानी कि जिसको हमने एक्सेप्ट किया है कि भाई हम इसको मानेंगे, ये होती है, है ना, और बहुत सारी वैल्यू को हमने नकार दिया कि ये नहीं होती है। किस पे, क्योंकि कुछ वैल्यूज कुछ कंडीशंस को फॉलो करती है, उन्हीं को हम लोगों ने स्वीकार किया है, उसको हम बोलते हैं, उन वेव फंक्शन को बोलते हैं आइगन फंक्शन। आपको समझ में आ गया आइगन, आइगन फंक्शन क्या है? Eigen function acceptable wave functions है, यानी कि अलाउड वेव फंक्शंस को हम क्या बोलते हैं, आइगन फंक्शन। अब हर आइगन फंक्शन के कोरेस्पॉन्डिंग, हर वेव फंक्शन के कोरेस्पॉन्डिंग टोटल एनर्जी भी होती है इलेक्ट्रॉन की। तो जो अलाउड वैल्यू है ई की, एनर्जी की अलाउड वैल्यू है, उसको हम लोग बोलते हैं आइगन वैल्यू। तो दो टर्म है, आइगन वैल्यू, आइगन फंक्शन। ये वो है जो आइगन वैल्यू यानी कि एनर्जी की वो वैल्यू, टोटल एनर्जी की वो वैल्यू जो एक्सेप्टेबल है, जिसे एक्सेप्ट किया गया है, जो सिग्निफिकेंट है, जो अलाउड है, ठीक है। तो आइगन वैल्यू और आइगन फंक्शन जरा ध्यान रखना। Eigen function allowed wave function, eigen values allowed energy levels या allowed value of total energy of electron, ठीक है, है ना। यानी कि सारी एनर्जी की वैल्यू भी कोई काम की नहीं है, कुछ ही बेसिक बेचारी कुछ ही जो अलाउड है वही काम की है, सारी वेव फंक्शन की वैल्यू भी कोई काम की नहीं है। यस, अब एक इंपॉर्टेंट सेंटेंस देख लेते हैं। ये जो वेव फंक्शन है साई, इसका अपना कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं है, ये भी एनसीईआरटी की लाइन है, मुझे मत दोष देना इसके लिए। The wavelength, the wave function psi itself has no physical significance, इसका कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं होता, लेकिन इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस होता है किसका, साई स्क्वायर का। इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस होता है क्योंकि ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ये probability of finding of electron at any point in atom. Atom में एक पॉइंट पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या है, प्रायिकता क्या है, उसको बताता है कौन, आपका साई स्क्वायर। इसलिए इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस होता है कुछ, साई का अपना कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं होता है। Yes, okay. Schrodinger wave equation जो हमने बात की है वो वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम की बात की है, है ना, हमारे टॉपिक में भी यही है, वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम। तो ये जो इक्वेशन जितनी भी हमने फॉर्म फॉर्म डिस्कस की है, ये सारी की सारी सोल्ड की गई है exactly for one electron system के लिए। वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम का मतलब ये हुआ जिसमें एक इलेक्ट्रॉन और एक न्यूक्लियस हो। आपका जैसे हाइड्रोजन एटम है, वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम, आपका ये वाला जो आयन है हीलियम का, ये भी वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, जिनको हाइड्रोजन लाइक सिस्टम बोलते हैं। तो ये जितने भी आपने कंक्लूजन फॉर्मूले देखे हैं, ये सारे वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम के लिए थ्री डायमेंशनल में फॉलो होते हैं। यस, अब हमने बात अभी अभी की है कि जो साई schrodinger wave equation को सॉल्यूशन करके हमें किसकी वैल्यू मिलती है, साई की। साई की सारी वैल्यूज सिग्निफिकेंट नहीं होती, ऑल वैल्यूज का कोई मतलब नहीं है, ये हमारे कोई काम की नहीं होती, केवल कुछ ही वैल्यू होती है जिनको एक्सेप्ट किया गया है। और कौन सी वैल्यू को एक्सेप्ट किया गया है, जो कुछ कंडीशंस को फॉलो करती है। हमने यहाँ बात करी हुई है, देखो साई की वो वैल्यू जो कुछ कंडीशंस को फॉलो करती है उन्हीं को हम लोग एक्सेप्ट करते हैं, उन्हीं को आइगन फंक्शन बोलते हैं, वे उन्हीं वेव फंक्शन को, ठीक है। तो एक्सेप्टेबल वेव फंक्शन को क्या बोलते हैं, eigen function. Acceptable energy levels को क्या बोलते हैं, आइगन वैल्यूज। ओके, तो वो कंडीशन कौन सी है जिनको यदि साई वेव फंक्शन फॉलो करता है तब उस वेव फंक्शन को हम आइगन फंक्शन बोलते हैं, ठीक है। वो कंडीशन आपकी ये है, ये जेडीली से लिया हुआ है, ठीक है, और ये क्वेश्चन में कई बार आ चुका है। सबसे पहला साई क्या होनी चाहिए, साई क्या होनी चाहिए, साई की वैल्यू कॉन्टिन्यूअस होनी चाहिए। साई की वैल्यू क्या होनी चाहिए, कॉन्टिन्यूअस होनी चाहिए। साई की वैल्यू फाइनाइट यानी कि निश्चित होनी चाहिए। साई क्या होना चाहिए, सिंगल वैल्यूड, यानी कि एक पर्टिकुलर पॉइंट पे साई की एक ही वैल्यू अलाउड है, दो वैल्यू नहीं होनी चाहिए, ठीक है।
और फोर्थ पॉइंट क्या है? फोर्थ पॉइंट है probability of finding of electron over all the space from plus infinity to minus infinity, यानी कि plus infinity to minus infinity जो total probability of finding of electron है वो वन होनी चाहिए, प्रोबेबिलिटी डेंसिटी की वैल्यू वन होनी चाहिए, है ना। तो ये ऑल द स्पेस की बात कर ली इसने कि जितना भी स्पेस अवेलेबल है उसमें इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रायिकता क्या होनी चाहिए, वन। तो भाई होगी होगी, जब आपने सारा स्पेस ले लिया तो उसमें तो वन आएगी आएगी ना, ठीक है, यस। तो इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, ये देखिए इंटीग्रेशन है कहां से कहां से कहां तक, plus infinity to minus infinity, ये plus infinity to minus infinity, psi square की वैल्यू क्या होनी चाहिए, एक्स वाई जेड जो कोऑर्डिनेट्स हैं, स्पेस कोऑर्डिनेट्स है ना, उसमें वन होनी चाहिए। इसको हम इस तरह से भी लिखते हैं कि जो वेव फंक्शन है वो नॉर्मलाइज्ड होना चाहिए, नॉर्मलाइज्ड, कभी कभी इसको यूज ले लेते हैं, वेव फंक्शन नॉर्मलाइज्ड होना चाहिए। जो फोर्थ पॉइंट है हम इसको इस तरह से भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने सारी जो टर्म्स थी, सारा जो डेरिवेशन था, सारी इंपॉर्टेंट इक्वेशंस थी, वो हमने डिस्कस कर ली है। इसके अलावा एग्जाम में बहुत बार एक चीज और पूछ लेते हैं जो schrodinger wave equation के लिए पार्टिकल इन अ बॉक्स, है ना, यानी कि इलेक्ट्रॉन है वो वन डायमेंशनल बॉक्स में हो, वन डायमेंशनल बॉक्स में हो, ये देखिए particle in one dimensional box में यदि होता है इलेक्ट्रॉन तो तब उसके बारे में उसका जो schrodinger wave equation का फॉर्मूला या एनर्जी का फॉर्मूला ये कई बार पूछ लेते हैं। आपको सिर्फ दो तीन फॉर्मूले रटने और कुछ नहीं करना है। ये फॉर्मूला तो वन डायमेंशनल में schrodinger wave equation का है, इसकी बात हम वीडियो के स्टार्टिंग में ही कर चुके हैं, ठीक है, उसके लिए आपको कुछ नहीं करना। ये साई की साई की क्या क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए, फाइनाइट होनी चाहिए, वन वैल्यू होनी चाहिए, कंटिन्यूअस होना चाहिए, ये सब हम बात कर चुके हैं, इसके बारे में मैं आपको कुछ नहीं कहूंगा। मैं सिर्फ आपको एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बताने वाला हूं और कुछ नहीं है। आपने देखा कि आप, आपने अभी समझा हुआ है कि schrodinger wave equation को सोल्व करने से हमें एनर्जी की वैल्यू मिलती है, एनर्जी लेवल्स मिलते हैं, ठीक है। तो ये वो फॉर्मूला है एनर्जी का, ये एनर्जी का फॉर्मूला है, सुन लो बात को। ये एनर्जी की वैल्यू पूछते हैं वन डायमेंशनल बॉक्स में, एनर्जी लेवल की वैल्यू पूछते हैं, एनर्जी की वैल्यू पूछते हैं, इलेक्ट्रॉन की एनर्जी क्या होगी। ये फॉर्मूला आपको रट के जाना है। ये पहला फॉर्मूला के की टर्म में है, है ना, और दूसरा फॉर्मूला आपका एन की टर्म में है। एन वाला फॉर्मूला अक्सर पूछते हैं, ठीक है। और के से एन वाला फॉर्मूला कैसे आएगा, जो के की के की वैल्यू होती है वो होती है आपका N pi divided by A, ठीक है। तो ये वाला जो फॉर्मूला है इसमें आप के की वैल्यू ये जो मैंने बताई है ये रख दोगे तो ये वाला फॉर्मूला आ जाएगा। और जो सेकंड वाला फॉर्मूला है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हो सकता है आपको ये दिख रहा हो, है ना, इसको हम ज्यादा जूम भी नहीं कर सकते, कोई बात नहीं। ये वन डायमेंशनल का डायग्राम है भाई, आपने एनर्जी का फॉर्मूला तो देख ही लिया, उस एनर्जी के फॉर्मूले में एक एन स्क्वायर टर्म आ रही थी, ठीक है। वो एन स्क्वायर में एन इक्वल टू वन रखोगे तो एनर्जी का फॉर्मूला ये आ जाएगा। कई बार ये भी पूछ लेते हैं फर्स्ट एनर्जी लेवल का क्या फॉर्मूला हो गया, है ना, कितनी एनर्जी होती है पहले एनर्जी लेवल में, तो इतनी एनर्जी होती है। आप एन की वैल्यू क्या रखेंगे, वन रखेंगे। किस फॉर्मूले में, ये जो फॉर्मूला आप याद करेंगे ना ये वाला, इसको मैं अलग से लिख देता हूँ ताकि आपको याद रहे, N square H square divided by eight M A square, ठीक है।
ए यहाँ पर वेवलेंथ है, बाकी सारा आप जानते हैं। एन यहाँ पर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, ए यहाँ पर वेवलेंथ है। ओके, अब ये वन डायमेंशनल बॉक्स का जो डायग्राम है उसको हम डिस्कस कर रहे हैं। एन की वैल्यू आप रखते चले जाइए, वन रख दीजिए तो फॉर्मूला ये हो जाएगा, टू रखेंगे तो ये हो जाएगा, थ्री रखेंगे एन इक्वल टू थ्री यानी कि थर्ड एनर्जी लेवल है ना, तो ये हो जाएगा। अब इसमें एक तो एनर्जी लेवल का फॉर्मूला पूछ सकता है, first second third energy level में एनर्जी की वैल्यू पूछ सकता है, ठीक है, इतनी बात हो गई। इसके अलावा आपको साई थ्री, साई टू और साई वन भी पूछ सकता है। ओके, कैसे पूछ सकता है मैं बताता हूँ। साई टू में ये देखिए कंप्लीट वेव है एक, ये एक कंप्लीट वेव है, तो साई टू में ये जो डिस्टेंस है, कौन सी, जो एक्स एक्सिस पे पूरी डिस्टेंस है, ये किसकी, ये क्या है, ये पूरी एक वेवलेंथ है, तो ये ए है, इसको ए बोलते हैं, ए बोलते हैं, कई जगह इसको कैपिटल एल भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये ए है, साई टू में जो वेवलेंथ है वो ए है। तो अब आप यहाँ देखो साई वन में देखो ये आधी है, है ना, ये आधी है, तो ये क्या हो गई, ये ए बाई टू हो गई। और ये देखो यदि ये एक है, यदि ये ए है, है ना, तो ये देखो ये ए तो यहाँ तक हो गई, ये यहाँ तक ए हो गई, फिर आधी और है यानी कि डेढ़ ए है। डेढ़ ए को कैसे लिखेंगे, थ्री बाई टू ए। बात समझ में आ गई। तो यहाँ पर साई थ्री में जो वेवलेंथ है वो कितनी है, थ्री बाई टू ए, और साई टू में वेवलेंथ ए के इक्वल होती है, और साई वन में जो फर्स्ट आपका वेव फंक्शन है उसमें ए बाई टू होती है। इसमें इसके अलावा वन डायमेंशनल बॉक्स में इलेक्ट्रॉन के बिहेवियर के बारे में इसके अलावा कुछ नहीं पूछेंगे। उम्मीद करता हूं कि मैं क्वांटम मैकेनिक्स के बारे में शॉर्ट में आपको काफी कुछ बता पाया हूं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन धन्यवाद करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात और है कि वो बात क्या है मैं लेके चलता हूं, आप भी क्या याद करेंगे वापस यहीं पर, यस वापस यहीं पर मैं लाया हूं आपको। ये वीडियो आपको तभी समझ में आएगा जब अगला वीडियो क्वांटम मैकेनिक्स का जो RPSC pyq का है वो आप देखेंगे, तभी ये वीडियो समझ में आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। दूसरा, इस वीडियो से आपने नोट्स यदि बना लिए हैं तो ही ये समझ में आएगा, अदरवाइज बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। Thank you, thank you very much.